बिल्कुल देखिए, मोदी की गारंटी है और जो गारंटी है वो गारंटी की गारंटी है, झूठ मूठ की गारंटी नहीं है। जहाँ पे लोगों को कहा कुछ जाए, चुनावी वायदे किए जाएं जो कभी पूरे ना किए जाएं। इस देश की प्रथा पता है क्या थी 2014 से पहले, मैं आप सबको याद दिलाना चाहती हूँ। नया बजट आता था पार्लियामेंट के अंदर, विधानसभाओं के अंदर, उसमें नए प्रोजेक्ट पारित किए जाते थे और प्रोजेक्ट पारित करके ये हिसाब नहीं होता था कि पिछले बजट में क्या प्रोजेक्ट पारित किए थे और क्या काम हुआ था या काम नहीं हुआ। जब हम लोगों ने ज्वाइन किया, मुझे रेलवेज का आज भी याद है, सत्तानवे प्रोजेक्ट थे, 97, जो सरकार ने पहले पारित किए हुए थे और हर बार आके नई घोषणा कर देते थे, पुराना कोई काम नहीं होता था। और आप अंदाज़ा लगाइए कि 2014 से जब तक मोदी जी आए, जैसे ही मोदी जी आए तो आते ही वो पुराने जितने वायदे थे, जो कांग्रेसियों के वायदे थे, वो हमने पूरे किए हैं। तो जो गारंटी की गारंटी है वो मोदी की गारंटी है। और पन्ना प्रमुख भारतीय जनता पार्टी के लिए संगठन का एक बहुत बड़ा रूप रहता है। और संगठन में कार्य करने वाले जितने हमारे वर्कर्स हैं, कार्यकर्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो कोई पेड लोग नहीं हैं। वो अपनी जेब से पैसा खर्चते हैं, चाय पीते हैं और पांच आदमी को चाय पिलाते हैं और तब जाके पार्टी के लिए एक आइडियोलॉजिकल जो इनकी लड़ाई है उसके लिए साथ खड़े होते हैं। और यही भारतीय जनता पार्टी की सबसे बड़ी ताकत है कि यहाँ पर अपने विश्वास, अपनी हिम्मत और अपने कर्तव्य से, अपनी इच्छा से जुड़े हुए जो लोग हैं वो वॉलंटियर का काम करते हैं। पेड वर्कर से कभी वॉलंटियर का काम आप बराबर का नहीं करवा सकते। और भारतीय जनता पार्टी की जो शक्ति है वो संगठन की शक्ति है। तीन बजे बात करें।